कि जैग्रू नमस्कार विलकेम पैक टू माई चैनल कैसे हैं आप सब आई हो कि आप सब ठीक होंगे और ये व्लोग हमारा सटर्डे का 12 अगस्त का है और संडे को हमारा व्लोग आया नहीं कोई भी व्लोग संडे को आने का था लेकिन नहीं आ पाया क्योंकि हमारे साथ कुछ कोई वीडियो को इडिट नहीं कर पाई दो दिन से हमारे घर में कुछ ऐसा प्राइम नहीं दो चार दिन तो मन भी नहीं करता है कुछ करने का यह सब वीडियो में भी मन नहीं जाता है करने का लेकिन फिर भी एक जो रूटीन बना हुआ हमारा तो मैं उसको भी नहीं छोड़ सकती हूं उसको भी पीछे नहीं रख सकती हूं तो इसके कर मैं जे वीडियो को भी कभी कभी टाइम निक जग गई थी पहले हं क्योंकि बाबू कब्वी पहले खुद से नहीं जग के स्कुल झाती है आज वह खुद से जग गई थी और जगने के बाद मुझे बोल दुजा। अच मैं खुद से जग गई हूँ देखो ममा मुझे बरस करना है आज ऐसा भी बोल जग ती thank you कभी नहीं ऐसा बोलती थी उसको जगाना परता है उसके बाद वो इसकुल के लिए रेडी होती है जबकि बहुत मुश्किल से उसको जगाना परता है आज तो वो खुद से जगी थी तो तो जल्दी भी जग गई थी तो पापा उसको लेकर के चले गए थे थोड़ा बाहर के तरफ घुमाने के लिए और मैं तब तक सुची रूम का साफ सफाई कर लेती हूँ तो मैं बेड़ बेड़ जो भी था हमारा बनाने के लिए वो सारे को बना के और फिर मैं जारू लगा रही थी तब तक बाबू को लेके पापा तो गए ही थे उधर घुमाने के लिए और फिर उधर से आने के बाद बाबू को फिर पापा बरस उरस करवाए फिर फ्रेस उरस होने के बाद उसको फिर रेडी भी करवाए तो फिर जारू कम्प्लिट करने के बाद जारू लगाने के बाद फिर मैं आ गई थी बाबू को खाना खिलाने काना खिला के आज तो सटर्डे था सटर्डे को बाबू के स्कूल में वाइट ड्रेस होता है तो उस दिन उसको मैं white dress तो पहना दी थी लेकिन एक बाड हमारे साथ ऐसा हुआ था ना कि पिछले Saturday को ही इस से पिछले Saturday को मुझे याद ही नहीं था कि सटर्डे मुझे ऐसा लग रहा था आज फ्राइडे है तो मैं उसको रेड वाला ड्रेस ही पहना करके स्कूल भेज दी जब इसकूल गई तो फिर वहां से मुझे कॉल करके बता रही है थी बाबो कि ममा आज तो मुझे वाइड ड्रेस पहनना था आपने मुझे रेड कलर वाल मोबाइल भी देख ली थी कि सटड़े है या कौन सटड़े है आज तो फिर बाबो को वाइड ड्रेस पहना के रेड़ी वेड़ी करके उसको इसकूल भेज दिये थे और वो जब इसकूल चली गई थी तो फिर उसको उसको भेजने के बाद फिर मैं रूम में आई तो पोच गंटे ही रहती है स्कूल में तो उसके लिए उसको भापती देव भी स्कूल से छोड़ के आते नहीं है हज्बन वहीं पर रह जाते हैं दो घंडे में में बहुत सारा काम तब तक नई पढ़ जाता है और अगर बाबु घर में होती है न थो नहीं गहां नहीं बहूत में ब फिर मैं नहा के भी आ चुकी थी सारा काम कम्प्रेट करके और खाना जो बनाना था मुझे वो खाना के लिए भी मैं सारा कुछ रेडी कर चुकी थी कि मुझे क्या दाल सबजी किया बनाना है वो सबजी भी मैंने काट लिया था और सारा कुछ कीचन के लिए भी रेडी हो चुका था नहा के भी आ चुकी थी कीचन का सारा कुछ रेडी करके नाने जाती हो न तो उसके बाद वहां से आके सिर्फ खाना बनाने रहता है तो टाइम बिलकुल भी ने रहता है तुरन खाना बन जाता है सबजी काटा रहता है मसाला रेडी रहता है सारा कुछ रेडी रहता है खाना बनने में टाइम बिलकु तो नहाना दोना भी पूजा पाट सबकुछ हो चुका था उसके बाद मैं जा रही थी खाना बनाने पिर मैं कीचन में आ गई थी और मुझे मनमक चाय बना के पहले पी लूँ वैसे मैं चाय नहीं पीती हूं बर्भी कभी किसी किसी दिना मन होता है कभी कभी चाय पीने का तो मुझे कभी मन हो जाता है चाय पीने का तो चाय पी कर बना के लिये ही थे कप में कि खाना तो बना भी नहीं था हमारा तब तक बाबु इसकुल से आ गई आज तुरह जल्दी भी आ गई थी और इसकुल से आने के बाद हस्बिन बोल रहे हैं बार-बार कि इसको तवियत खड़ाब लग रहा है इसको लग रहा है फीवर आएगा थोड़ा थोड़ा बोड़ी गर्म भी है और बोल रही है पूरा शरीर में दर्द हो रहा है पूरा दुख रहा है लेग में दर्द हो रहा है हैंड में दर्द हो रहा तो सोच एक बार चेक कर लेते हैं इसका थर्मामीटर से कि देखे कितना फीवर है तो उसका फीवर जब चेक किये तो फीवर भी बहुत ज्यादा था 101 डिगरी 102 डिगरी ऐसा कुछ-कुछ आ रहा था बार बार चेक करने पर फिर उसको हजबेट दवाई लाके दिये मार्केट और भी तो नहीं बना तब तक उसले था तो हजबन का छुटा था अफिस में गया नहीं थे उस दिन खुटाए ह्ता हुझ हो रहा था तो मुझे इस से कोई प्राबलम नहीं हो रही थी बाबु का इतना तवियत खड़ाब हो गया ना अचानक से मुझे बहुत दुख हो रहा था बार बार रो भी रही थी इतना जादा और मुझे छोड़ना ही नहीं चार रही थी बार बार बोल रही थी मुझे ममा के पास रहना ही है ममा के गोदी में रहना है अगर कुछ हो लेकर भी आते थे तो कुछ खाना नहीं चाह रही थे तो जिसके करना साम क्यों के टायम में 30 साम का स्ट्रड़े Rs 7 साम का में किछ राज करुआ था की चंप में दाल चावल उसके भी शुबह या फ्रहे करें मैं दाल चावल सब्सक बोड़ थे के बहनाई को तीन चम्मच खाई होगी बस वही खाके रह गई और बच्चे को घर में कुछ हो जाए ना तो एक दम अच्छा नहीं लगता है और इतना ज़्यादा अगर बच्चे रोने लगे ना तो खुद पर रोना आ जाता है सच में बहुत खड़ाब लग रहा था बाबू को इतना आइव हमेशा रोती रहती है नहीं तो जगी रहती है तो रोती ही हमेशा रहती है हमेशा और ब theor पताने अचानक से इससाथ इतना तवियत खड़ाब और इधर से कुछ ना कुछ हो ही जाता है बाबु को तो एक बड़ मुझे लगता है डॉक्टर से मिलना पड़ेगा क्योंकि बहुत ज्यादा तवियत खड़ाब होड़ा है इधर से उसके लाई थी मैं हल्वा बना के वही थोड़ी सी बोल ली थी त और इसी के साथ मैं वीडियो को यहीं पर इंट करना चाहूंगी वीडियो को ज़्यादा लंबा करूंगी ने और अगर हमारे चैनल पर नए है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए बताए हमारा वीडियो आप लोगों को कैसा लग रहा है